अगर आप स्टूडेंट हैं, वर्किंग वुमेन हैं या वर्किंग बॉय हैं और आपको हॉस्टल में रहते हैं और आलू गोभी खानी है तो इससे आसान तरीका कुछ भी नहीं। चलिए बनाते हैं। एक पैन में दो बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल को हीट करते हैं अरोमा ख़त्म होने तक। इसमें एक बड़ा अनियन चॉप किया हुआ डालते हैं, थोड़े से कटे हुए गार्लिक, थोड़ी सी हरी मिर्ची, सारा कुछ डाल के अच्छी तरह से मिक्स करते हैं। इसे मीडियम आंच पर पकाते हैं। ये देखिए, लगभग दो मिनट में ये बिल्कुल ब्राउन होना शुरू हो जाता है। ये देखिए, कढ़ाई में साइड साइड से ये ब्राउन हो गया है। जब ऐसा हो जाए, इस पोजीशन पे हमें सब्जियाँ ऐड कर देनी है। मैंने आलू और गोभी छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया था और धो लिया था अच्छी तरह से। अब इसे मैं कढ़ाई में मिला देती हूँ और अच्छी तरह से मिक्स करती हूँ। ध्यान रहे, ये सब अब हम आँच को धीरे कर देंगे और सब्जियों को मिक्स करेंगे। अब इसे ढक देते हैं और धीमी आंच पर ही लगभग दो से तीन मिनट तक पकाते हैं। ये देखिए, कुछ इस तरह से सब्जियाँ हमारी टेंडर हो गई हैं। इसे अच्छी तरह से चलाते हैं। नीचे से कढ़ाई में देखिए, ये थोड़ा थोड़ा लगने लगा है और हमारी सब्जियाँ रोस्ट हो गई हैं। अब हम इसे मसाला ऐड करते हैं। एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच देगी मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा नमक। इसको भी अच्छी तरह से मिक्स करते हैं। तली से लगाते हुए हम अपने सब्जी को चलाएंगे जिससे तली में लगे नहीं। अब इसे कवर करेंगे और लगभग पाँच से छः मिनट तक धीमी आंच पर पकाएंगे। सब्जियां हमारी पकने लगेंगी। यकीन मानिए, इससे ज़्यादा आसान तरीका और कहीं नहीं मिलेगा। अब हम इसे देखते हैं। लगभग पाँच से छः मिनट हो गए हैं और ये देखिए, सब्जियां हमारी लगभग पचास परसेंट पक गई हैं। ये देखिए, मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। इसे तली से लगाते हुए हम अपने इसको मिक्स करेंगे। अब इसमें आधा कप पानी ऐड करेंगे। ध्यान रहे, पानी ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे। वापस से इसे धीमी आंच पर ढककर लगभग पाँच से छः मिनट तक पकाएंगे। ध्यान रहे, आंच हमेशा धीमी होनी चाहिए। बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे जिससे सब्जियां तली में लगे ना। ये देखिए, बहुत ही अच्छी तरह से पकने लगा है। लगभग पाँच से सात मिनट कुक करने के बाद हमारी सब्ज़ी अच्छी तरह से पक गई है और बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है। ये देखिए, बहुत अच्छी तरह से आलू गोभी बनकर तैयार हुई है। इसे चेक करते हैं। ये देखिए, आलू भी अच्छी तरह से कुक हो गया है और हमारी गोभी भी बिल्कुल सॉफ्ट हो गई है। इसे हरी धनिया पत्ती से गार्निश करते हैं और ये आलू गोभी की मज़ेदार सब्ज़ी सर्व करने के लिए तैयार है। हमारे और रेसिपीज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें जो बिल्कुल फ्री है। Thanks for watching.